इस वीडियो में हम समझेंगे Newlands law of octaves. Dobereiner triads के बाद केमिस्ट्स और साइंटिस्ट एनकरेज हुए और elements की प्रॉपर्टीज को atomic masses से कोरिलेट किया। 1866 में John Newlands, एक English साइंटिस्ट, इन्होंने खोजे गए elements को उनके इंक्रीजिंग atomic mass order में अरेंज किया। इन्होंने atomic mass का ऑर्डर सबसे लोएस्ट हाइड्रोजन से स्टार्ट किया और 56th element thorium पे एंड किया। Newlands ने ये पाया कि हर एट्थ एलिमेंट की प्रॉपर्टीज फर्स्ट एलिमेंट के सिमिलर है। इन्होंने इसे म्यूजिक में पाए जाने वाले octaves से कंपेयर किया। इसी कारण इस लॉ को octaves का नाम दिया। इसे हम Newlands लॉज ऑफ octaves से भी जानते हैं। Newlands octaves में ये पाया गया कि लिथियम और सोडियम की प्रॉपर्टीज सेम है, जिसमें सोडियम की पोजीशन लिथियम से एट नंबर पे। सिमिलरली बेरिलियम और मैग्नीशियम की प्रॉपर्टीज एक दूसरे से रिजेंबल करती है। Newlands octaves का ओरिजिनल फॉर्म कुछ इस तरह का था। इस लॉ में ये पाया गया कि लॉ ऑफ octaves सिर्फ कैल्शियम तक ही एप्लीकेबल है। कैल्शियम के बाद हर एट्थ एलिमेंट की प्रॉपर्टीज फर्स्ट एलिमेंट से रिजेंबल नहीं करती। साथ ही Newlands ये भी मान रहे थे कि नेचर में सिर्फ 56 elements ही है और फ्यूचर में कोई भी और एलिमेंट डिस्कवर नहीं किया जाएगा। लेकिन बाद में और भी कई नए elements की डिस्कवरी हुई और इन नए elements की प्रॉपर्टीज लॉ ऑफ octaves के अकॉर्डिंग रिजेंबल नहीं हुई। Thanks for watching. If you like this video, please like and subscribe our channel.